तो कैसे मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ नए वीडियो के साथ। तो यहाँ पे आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि GTA 5 कैसे आपको इंस्टॉल करना है। तो जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे हैं, आप पहले क्या कर सकते हैं, अपने जो epic game launcher है वहाँ पे जा सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे केस में पहले से ही ओपन है। अब यहाँ पे देख पाएंगे, आप जैसे ही यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए लाइब्रेरी का ऑप्शन दिख जाएगा आपको। तो मेरे केस में पहले से इंस्टॉल्ड है तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए लाइब्रेरी के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरे में GTA 5 है, जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो अभी इसको इंस्टॉल करना है, तो मैं यहाँ पे क्या, क्या करूँगा, इसके ऊपर क्लिक करूँगा। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑटो अपडेट का ऑप्शन है, क्रिएट शॉर्टकट। अगर आप चाहते हैं दूसरे फोल्डर में डालना तो आप यहाँ पे ब्राउज के ऊपर क्लिक करके जो भी फोल्डर आप सेलेक्ट करेंगे इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे कर सकते हैं। तो मेरे केस में बाय डिफॉल्ट रहेगा। उसके बाद देखिए इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करूँगा। अब इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक पॉपअप आ जाएगा आपको, जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देख पाएंगे। तो उसको अग्री करने के बाद तो यहाँ पे देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा इंस्टॉलिंग हो रहा है और नीचे डाउनलोड्स का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली इंस्टॉल हो रहा है 0%। अब जैसे ही डाउनलोड्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा जो स्पीड है और टोटल ये वन वन फाइव जी बी का है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। तो ये काफ़ी टाइम लगेगा, तो मैं इसको क्या करता हूँ कि अभी वीडियो को पॉज कर देता हूँ। अब जब इंस्टॉल हो जाएगा तो उसके बाद इंस्टॉल होने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ये काम करता है। तो यहाँ पे देखिए अभी मेरे केस में यहाँ पे देखिए इंस्टॉल हो चुका है। अब इंस्टॉल होने के बाद मैं यहाँ पे लॉन्च किया हूँ, मैं सिर्फ इंस्टॉल किया हूँ, उसके बाद डायरेक्टली यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ। मैंने कोई भी आ, जो एप्लीकेशंस वगैरह आते हैं कुछ भी इंस्टॉलेशन के लिए नहीं पूछा है, अभी सिर्फ यहाँ पे इंस्टॉल करके आ गया है। अब मुझे पता नहीं इसके बाद क्या होगा। तो अब देखिए यहाँ पे क्लिक करूँगा तो पहले मेरे लाइब्रेरी में था, अभी download हो गया। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ गया लॉन्च का। तो मेरे केस मेरे पास दो गेम्स हैं, तो यहाँ पे मैं लॉन्च के ऊपर क्लिक करूँगा। अब लॉन्च के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे एक पॉपअप आ जाएगा Rockstar गेम इंस्टॉलर। तो ऑफिशियली ये Rockstar की गेम है, तो येस के ऊपर क्लिक कर दें। अब यहाँ पे देखिए सोशल क्लब यहाँ पे इंस्टॉल होगा। तो Rockstar के जितने भी गेम्स रहते हैं वो सोशल क्लब से ही काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ओपन होता है और मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है कि क्या होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दें और उसके बाद जो भी यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई हैं आप चाहें तो पढ़ सकते हैं इसे। तो मेरे केस में मैं यहाँ कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा। जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है यहाँ पे अग्री कर दें। अग्री करने के बाद स्क्रॉल करके पूरा अग्री करने के बाद आप चाहें तो प्रिंट भी कर सकते हैं इस अग्रीमेंट को। तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए Rockstar गेम्स का एक अलग से लॉन्चर यहाँ पे आ, ये होगा, यहाँ पे देख पाएंगे। तो हाँ, मतलब एक लॉन्चर download होगा तो इस हिसाब से करेगा। अगर आप चाहते हैं डेस्कटॉप शॉर्टकट बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल दें। तो मेरे केस में मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो सब हो चुका है। उसके बाद देखिए क्लोज के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब क्लिक के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए डॉट नेट फ्रेमवर्क 3.5 बोल रहा है, तो download और इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करूँगा। तो सर्चिंग फॉर, और उसके बाद देखिए डाउनलोडिंग रिक्वायर फाइल्स, तो इसको download हो जाने देते हैं, वेट कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखिए अभी ये download हो रहा है। मीनवाइल एक और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ओपन हो गया है, एक और विंडो ओपन हो गया यहाँ पे, जिसमें यहाँ पे देखिए अपडेटिंग Rockstar game launcher. तो अभी मैंने इसको इंस्टॉल किया है, फिर पता नहीं क्यों पूछ रहा है ये, मतलब अपडेट करने के लिए। तो बहुत ही जल्दी अपडेट आ गया इसका, या मुझे पता नहीं है कि Rockstar गेम कैसे काम करता है, फर्स्ट टाइम मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो चलिए वेट कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखिए एक और पॉपअप आ गया है Rockstar गेम इंस्टॉलर, तो मैं इसको भी क्लिक करता हूँ। मुझे लगता है शायद ये दो बार क्लिक हो गया, दो बार तो क्लिक नहीं हुआ है, बार बार ये सेम चीज़ ही पूछ रहा है, देखते हैं अभी। तो यहाँ पे देखिए connecting to Rockstar, the Rockstar game social club, तो अग्री के ऊपर करते हैं हम लोग क्लिक। उसके बाद देखिए यहाँ पे वेट करते हैं, देखते हैं कितना टाइम लगेगा ये। तो यहाँ पे देखिए मुझे लग रहा है लॉन्च हो रहा है ये। तो यहाँ पे देख पाएंगे अभी हमारा लॉन्च हो गया है। अब मुझे ये बात नहीं समझ में आ रही यहाँ पे मैं कौन सी email id दूँ, जिससे मैंने गेम परचेस किया था वो दूँ कि आ, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, शायद किसी से भी काम करेगा। तो मैं क्या करता हूँ कि जिससे मेरी email id epic game से लिंक है मैं वही email id दे देता हूँ। तो मुझे एग्जैक्टली पता नहीं कैसे काम करता है इसके लिए, तो मैं इसको एज it is रखूँगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, क्रिएट ए न्यू अकाउंट, मेरे पास Rockstar का अकाउंट नहीं है तो मैं यहाँ पे क्रिएट ए न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करता हूँ। I have read accepted दी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है क्लिक कर दें, नेक्स्ट ऊपर क्लिक कर दें। ईमेल डाल देता हूँ मैं अपना यहाँ पे। ईमेल डालने के बाद मैं कंफर्मेशन के लिए एक बार और डाल देता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड मैं डाल देता हूँ और निकनेम मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अपना। नेम डालने के बाद मैं अपना बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो इस केस में कुछ भी चलेगा मेरे केस में। तो, तो मैं यहाँ पे एक डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करके जो भी कंट्री है वो सेलेक्ट करके पासवर्ड वगैरह डाल के मैं यहाँ पे देखिए नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ नीचे। अच्छा कुछ कैरेक्टर ये आ रहे हैं शायद, तो यहाँ पे देखिए हो चुका है। अब नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा मैं। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आ जाएंगे प्रोफाइल से रिलेटेड, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लें प्रोफाइल विजिबिलिटी और भी जो भी यहाँ पे सेटिंग्स देख पाएंगे, माई गेम स्टेटस, तो स्टैटिस्टिक्स जो अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कुछ फ्रेंड्स वगैरह करके यहाँ पे देखिए क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना, यहाँ पे देखिए कंफर्मेशन मेल गया। तो चलिए यहाँ पे मैं मेल डाल देता हूँ यहाँ पे। और मेल डालने के बाद यहाँ पे देखिए आ, मतलब मेल में जाना है आपको, मेल में जाने पर वेरीफाई करना है, उसके बाद देखिए चेक वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना क्रोम खोल के यहाँ पे मेल वेरीफाई कर लेता हूँ पहले। तो देखिए जैसे कि मैं आपको बता रहा था, जैसे ही मैंने वेरीफाई कर लिया है तो यहाँ पे देखिए लिंक your epic game account, शायद ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो गया है। तो यहाँ पे देख पाएंगे। तो यहाँ पे मेरे आ, इसीलिए मैं आ, अपना सेम यूज़र आईडी यूज़ किया हूँ, सॉरी जो सेम जीमेल आईडी है एपिक गेम्स में वही मैं यूज़ किया हूँ। शायद यहाँ पे लिंक कर सकते हैं आप, और नहीं तो डिफरेंट भी रहेगा तो लिंक कर सकते हैं। लिंक अकाउंट में भी visible on Rockstar games, account link is permanent. तो उसके बाद देखिए लिंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे, unable to locate Epic game access this issue person please contact your. तो यहाँ पे पता नहीं क्या इशू आ गया है। तो यहाँ पे चलिए मैं इसको कैंसिल करता हूँ, शायद बाद में लिंक करने का ऑप्शन आ जाए। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको कैंसिल करके रीलोड कर लेता हूँ यहाँ पे। तो देखते हैं कितना टाइम लेता है ये। तो यहाँ पे देखिए हमारा गेम यहाँ पे लोड हो चुका है। तो कुछ एरर था तो मैंने उसको लिए कुछ नहीं किया, डायरेक्टली यहाँ पे आ गया हूँ। अब यहाँ पे देखिए माई लाइब्रेरी में डायरेक्टली यहाँ पे दिखा रहा है, आ, शायद ये डिटेक्ट कर लिया है। तो उसके बाद देखिए प्ले ऑन एपिक के ऊपर क्लिक करता हूँ, देखता हूँ ये चलता है कि नहीं।
अब यहाँ पे डालने के बाद मैं फिर से यहाँ पे हाँ यहाँ पे रीडायरेक्ट हो गया हूँ एपिक गेम्स में। फिर से लॉन्च करता हूँ गेम को, देखते हैं ये लॉन्च होता है कि नहीं। तो फिर से देखिए यहाँ पे अकाउंट लिंक करने का ऑप्शन आ गया है। लिंक अकाउंट मुझे लग रहा है कुछ गलतियाँ कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए अनेबल क्लाउड सेव्स में आ, मैं यहाँ पे क्लिक कर कर देता हूँ, शायद ये लिंक हो गया है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए कुछ लोड हो रहा है, देखते हैं हम कितना टाइम लेगा ये। तो यहाँ पे देखिए शायद हमारा गेम यहाँ पे ऑन हो चुका है लिंक होने के बाद। तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली हमारा जी टी ए फाइव, बहुत ही लंबा प्रोसेस था एपिक गेम से लिंक करना, फिर अकाउंट बनाना, फिर उसको वेरीफाई करना। तो मैं सोच रहा था कि नहीं होगा, लेकिन हमारा सक्सेसफुली यहाँ पे हो गया। तो इस तरीके से आपको अगर आप इंस्टॉल करते हैं एपिक गेम से तो ये सब प्रोसेस पूरा फॉलो करना पड़ता है, तभी जाके आप अपना जो गेम है यहाँ पे ऐसे ओपन कर पाएंगे। तो ये पूरा वीडियो है, अगर आप जाए परचेस करना चाहते हैं तो ज़रूर जाके एपिक गेम्स में या स्टीम में परचेस कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। मुझे भी उतना नॉलेज नहीं है, बस ट्राई करते रहता हूँ, कुछ ना कुछ हो जाता है, तो आप भी ट्राई करते रहिए। तो अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या डायरेक्टली मुझे डीएम करके बात भी कर सकते हैं किसी भी इशू से रिलेटेड। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो बने रहिए मेरे चैनल पे। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।